तो मूवी के स्टार्टिंग में हम एक लेडी अमांडा को देखते हैं जो एक क्रिमिनल टीम तैयार कर रही होती है, लेकिन स्ट्रेंज बात ये कि वो उनकी बॉडी में बॉम्ब्स भी फिट करा देती है कि अगर वो भागे तो ये बॉम्ब्स ब्लास्ट हो जाएं। इस टीम में इंसानों के साथ साथ कुछ एनिमल्स या अलग क्रिएचर्स भी होते हैं और इस मूवी की मेन कैरेक्टर हार्ली क्विन भी। वो लोग एक आइलैंड पर पहुंचते हैं और एक एक करके पानी में जंप लगाने लगते हैं, लेकिन एनिमल जैसे क्रिएचर से स्विम नहीं किया जाता और वो अपने हाथ पांव हिलाने लगता है। तभी ब्लॉन्ड बालों वाला आदमी यानी सवांत वहां जाता है और उसे अपने साथ स्विम करके किनारे पर लाता है, लेकिन तब तक वो बेचारा मर चुका होता है। अब अगर बात की जाए कि suicide squad लड़ने किससे वाला था तो वो खतरनाक आर्मी ग्रुप था। ये आर्मी यहाँ भी आ जाती है तो ब्लैक गार्ड हाथ ऊपर करके चिल्लाने लगता है। आर्मी के लोग जो कि पूरी बाउंड्री बनाकर इनके चारों तरफ खड़े थे, ब्लैक गार्ड के मुंह पर फायरिंग करते हैं, जिससे उसके मुंह की सारी स्किन उतर जाती है और वो वहीं मुंह के बल गिर जाता है। अमांडा इन सब पर नजर रखी होती है और इनसे कहती है जो भी हो जाए तुम लोग स्टेप बैक नहीं करोगे, यानी पीछे नहीं हटोगे। हार्ले क्विन इसका फायदा उठाते हुए अपनी बड़ी सी शॉर्ट गन से आर्मी के ग्रुप की तरफ शूट करती है, जिससे उनके काफी लोग इस ब्लास्ट में मारे जाते हैं। अब यहाँ पर असली फाइट शुरू होती है जब suicide squad का एक मेंबर एक ब्लेड फेंकता है तो वो एक आदमी की गर्दन और एक आदमी का सर एक साथ ही काट डालता है। आर्मी भी जोश में आ जाती है और अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर देती है। हार्ले अपनी जान बचाते हुए भागने लगती है और एक बड़े से पत्थर के पीछे आके छुप जाती है। उसके साथ एक और मेंबर भी आ जाता है और उनके सामने एक और मेंबर होता है जिसका नाम TDK होता है। वो अपने दोनों बाजू अलहदा करता है और उनको आर्मी की तरफ भेजता है, जो आर्मी को डिस्ट्रैक्ट करने लगते हैं, उनकी कैप्स को छेड़ने लगते हैं, उनकी गन हिलाने लगते हैं, लेकिन इससे भी काम नहीं चलता और स्वांत काफी डरने लगता है। वही लंबे बालों वाला आदमी तो वहाँ से भागने का सोचता है, लेकिन इससे पहले ही अमांडा उसे ब्लास्ट कर देती है क्योंकि उसने कहा था जो भागेगा अपनी जान गवा बैठेगा। अब यहाँ स्टोरी एक टर्न लेती है और जहाँ हमें अमांडा के क्लेवर माइंड के बारे में भी पता चलता है कि उसने एक और बैकअप टीम तैयार कर रखी थी। मुझे लगता है उसे पता होगा कि उसकी पहली suicide squad टीम क्या करने वाली है। उनमें सबसे पहले वो ब्लड स्पोर्ट को शामिल करती है और उसे ही इस टीम का लीडर बना देती है। दूसरा होता है peacemaker, जिसके पास ये एबिलिटी होती है कि वो किसी भी चीज को हथियार बना लेता है और उसको यूज करके अटैक कर सकता है। और तीसरा किंग शार्क, जिसमें इतनी ज्यादा पावर होती है कि वो किसी भी चीज को कच्चा चबा सकता है। इंसान कम शार्क ही ज्यादा होता है। एक लड़की कैजो जो रैट्स को अपने कंट्रोल में कर सकती थी, यानी हर किसी के पास अपनी अलग एबिलिटी होती है। अब अमांडा suicide squad को मिशन के बारे में बताने लगती है। इस आइलैंड पर एक जनरल का कब्जा है और इसी तरह वो पूरे अमेरिका पर अपना कंट्रोल रखना चाहता है। इस पर्पस के लिए उसने वहाँ पर एक लैब भी बना रखी है और तुम लोगों को इसलिए चुना गया है ताकि उस आइलैंड पर जाकर इस लैब को ढूंढो और जनरल के साथ साथ उस लैब को डिस्ट्रॉय कर दो।
लेकिन उससे पहले तुम सबको उसके राइट हैंड यानी लैब के इंचार्ज को पकड़ना होगा। उधर हार्ले क्विन और फ्लैग बच जाते हैं जो अपनी जान बचाने के लिए भागते हैं, लेकिन हार्ले को आर्मी पकड़ लेती है और फ्लैग को आइलैंड के कुछ लोग। अब नया suicide squad भी आइलैंड पहुंच चुका होता है, लेकिन रात होने की वजह से वो लोग उधर ही स्टे करके रेस्ट का सोचते हैं। अचानक रात को ब्लड स्पॉट की आंख खुलती है तो वो देखता है कि किंग शार्क भूखा होने की वजह से उस लड़की कैसो को ही खाने लगता है, लेकिन ब्लड स्पॉट उसे आवाज देके रोकता है और साथ ही उस पर शूट भी करता है, लेकिन उसे जरा चोट नहीं आती। कैसो वहाँ रैट्स बुला लेती है जिसे किंग शार्क को इतना फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ब्लड स्पॉट को शोर पड़ जाता है क्योंकि वो चूहों से बहुत डरा करता था। अब कैसो को डर होता है कि किंग शार्क कहीं उसे दोबारा ना खा ले, तो वो उसके पास जाकर उसे प्यार से समझाती है कि देखो हम दोस्त हैं और एक मिशन अच्छे से करेंगे तो किंग शार्क समझ जाता है, लेकिन बाकी सारी टीम उसे कभी भी अपना दोस्त नहीं मान सकती थी। अब अमांडा suicide squad से कांटेक्ट करती है और उन्हें फ्लैग को आइलैंड के लोगों से बचाने का कहती है जो कि एक ट्राइब था। वो सब उस तरफ चल पड़ते हैं। किंग शार्क वहां जाते ही एक आदमी को खा जाता है। peacemaker के सामने ट्राइब का एक बंदा आता है तो वो उसकी तरफ अपना कुल्हाड़ा फेंकता है जो सीधा उसके सर में जाकर लगता है और उसका काफी खून बहने लगता है। फिर ब्लड स्पॉट भी peacemaker की तरफ एक स्वॉर्ड उछालता है जिससे peacemaker एक आदमी का गला काट देता है। ब्लड स्पॉट भी बहुत फायरिंग करने लगता है। पोल्का डॉट अपनी बॉडी से शॉट्स निकाल के वहाँ के हट्स को डिस्ट्रॉय करने लगता है और peacemaker अपनी स्वॉर्ड से लोगों की बॉडीज को काट के अंदर जाता है। तो इन सबको पता चलता है कि ट्राइब वालों ने फ्लैग को कैद नहीं रखा बल्कि इन्होंने तो उसकी जान बचाई थी। उस ट्राइब की लीडर आके इन सबसे बात करती है। वो बताती है कि वो भी जनरल के अगेंस्ट है। वो इन सब पर गुस्सा करने लगती है कि तुमने बिना देखे मेरे लोगों को मार दिया, लेकिन फ्लैग कहता है कि जाने दें, हम सबका जब एक ही मिशन है तो कैसा लड़ना। वो बहुत मुश्किल से उस ट्राइब के लीडर को मनाते हैं। अब उधर हार्ले को आर्मी पकड़ के जनरल के पास ले गई थी। वो हार्ले से कहता है कि अगर तुम मुझसे शादी कर लोगी तो मैं प्रेसिडेंट बन जाऊंगा, क्योंकि लोग समझते हैं कि मेरे लिए मैरिड होना जरूरी है और फिर हम दोनों मिलकर दुनिया को भी रूल करेंगे। हार्ले लालच में मान जाती है, लेकिन जल्दी उसको रियलाइज हो जाता है और जब एक दिन वो जनरल से मिलने जाती है तो उसके दिल में शूट कर देती है। आर्मी उसे दोबारा से कैद कर लेती है। यहाँ अच्छी बात यह होती है कि जनरल मर चुका होता है, वो मुंह के बल लेटा हुआ था और वहीं ढेर हो जाता है। इसके बाद हम एक और आदमी को देखते हैं जिसका नाम मैथ्यू है और वो भी प्रेसिडेंट बनना चाहता था, इसलिए वो जनरल की मौत से बहुत खुश होता है। दूसरी तरफ suicide squad का ग्रुप सिटी तक पहुंच चुका होता है। वो सब एक बस में होते हैं और अपनी अपनी स्टोरीज बताने लगते हैं कि हम कैसे क्रिमिनल्स बने या अपने पास्ट की बातें। सबकी लाइफ बहुत ही दुखी थी और इसलिए वो अपनी लाइफ में अब कुछ करना चाहते थे। अब पहुंचते हैं ये लोग क्लब में, जहां ये लोग डांस करते हैं, सिंगिंग करते हैं, बहुत एंजॉय करते हैं। वहां उनको एक आदमी दिखता है जिसके सर पर अजीब से स्पाइक्स होते हैं। वहाँ आर्मी भी आ चुकी होती है तो ब्लड स्पॉट खामोशी से कैजो और पोल्का डॉट मैन के साथ उस स्पाइक्स वाले आदमी को क्लब से निकाल देता है और खुद peacemaker के साथ आर्मी के आगे आ जाता है।
उधर आर्मी बस में फ्लैग को पता चलता है कि हार्ले जिंदा है तो वो आर्मी पर गुस्सा हो जाते हैं। लोग आर्मी पर अटैक कर देते हैं, उनको किक्स मारते हैं और उनके सर बस के शीशे पर दे मारते हैं, जिससे शीशा भी टूट जाता है और बस टिल्ट हो जाती है। बस और भी व्हीकल से टकरा जाती है और एक ब्लास्ट हो जाता है। ड्राइवर भी अपनी जगह हिल चुका था और अब बस रोल होते हुए नीचे जा गिरती है। हैरत की बात ये कि उसमें से फ्लैग, ब्लड स्पॉट और peacemaker बिना किसी चोट के बाहर आ जाते हैं और अब प्लान करते हैं कि हार्ले को बचाएंगे। हार्ले जो कि अब मैथ्यू की कैद में थी, मैथ्यू ने उसके हाथ ऊपर की तरफ बांध के उसे लटकाया हुआ था। वो उसके मुंह और पेट पर पंचेस मारता है जिससे मुंह से खून आने लगता है। वो उससे उसके बैकग्राउंड के बारे में पूछता है और ये भी कि कौन लोग हैं हमारे पीछे। हार्ले उसे कुछ नहीं बताती तो मैथ्यू का बंदा उसे इलेक्ट्रिकल शॉक्स देने लगता है। हार्ले की आंखें बंद हो जाती हैं, लेकिन वो ड्रामा कर रही थी। मैथ्यू जैसे ही बाहर जाता है, हार्ले उसके बंदे की गर्दन को अपने पाँव से तोड़ देती है और उससे की लेते हुए अपने पाँव की हेल्प से ही लॉक खोलती है। अब जब वो बाहर आती है तो उसको बहुत से लोग रोकते हैं। पहले तो हार्ले उन दोनों को शूट कर देती है और फिर अपने दोनों हाथों से ही सब लोगों पर शूट करने लगती है। फिर एक रोड लेके जंप करती हुई वहाँ से लोगों को मारते हुए गुजरती जाती है। आखिरकार वो बिल्डिंग से बाहर आ जाती है और उन तीनों को वहाँ पर देखती है जो उसे बचाने आए थे। हार्ले फ्लैग के गले लग जाती है। अब ये सब इकट्ठे हो जाते हैं और उस लैब की तरफ निकलते हैं। वहाँ बारिश शुरू हो जाती है। अब सब उधर अपने मिशन के मुताबिक फाइट करने लगते हैं। सब वहाँ के लोगों की गर्दनों में शूट करते हैं। इन शार्क एक आदमी के जिस्म को दो हिस्सों में अलग कर देता है और यहाँ बहुत सारे सोल्जर्स का खून बहने लगता है। पीछे से और भी सोल्जर्स आ जाते हैं और मैथ्यू को भी खबर हो जाती है। suicide squad लैब के अंदर जाके डोर्स लॉक कर चुका होता है। एजो अब लैब के अंदर जाती है तो वहाँ बहुत से क्रिएचर्स को देखती है जो उसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करती हैं। वहाँ वो कुछ स्टार फिशेस को भी देखती है जो बहुत डेंजरस लग रही होती हैं। अब यहाँ वो स्पाइक्स वाला आदमी इन सबको बताता है कि ये स्टारफिश हमारे अपने मुल्क का ही एक फेल एक्सपेरिमेंट था और फिर इसे इलीगल एक्सपेरिमेंट्स के लिए इस लैब भेज दिया गया। अमांडा भी इस चीज को जानती थी, लेकिन वो सब कवर करना चाहती थी ताकि हमारा मुल्क बदनाम न हो। फ्लैग यहाँ का डाटा चुरा लेता है, लेकिन peacemaker उस पर गन पॉइंट कर लेता है। इससे पहले कि वो उसे कुछ कह पाता, बाहर आर्मी के अटैक की वजह से बिल्डिंग गिर जाती है और स्टारफिश का भी केज टूट जाता है, जिससे वो आजाद हो जाती है और सबसे पहले उस स्पाइक्स वाले आदमी के हाथ पांव पकड़ के जोर से खींचती है, जिसकी वजह से उसकी बॉडी अलहदा हो जाती है। फिर peacemaker फ्लैग के पेट में किक मारता है कि वो उसे डाटा वापस कर दे, क्योंकि अमांडा ने ही peacemaker को ऐसा करने के लिए कहा था। वो उसे उठा के किसी चीज की तरफ फेंकता है और एंड पर फ्लैग भी स्टील की एक चीज उठाकर peacemaker को मारने लगता है और उसके मुंह से बहुत खून आने लगता है। लेकिन इससे पहले कि फ्लैग peacemaker को मारता, peacemaker उसकी चेस्ट में स्टैब कर देता है और इस चीज का फायदा उठाते हुए कैजो वहाँ गिरे हुए ड्राइव उठा लेती है जिसमें डाटा था, लेकिन peacemaker उस पर भी गन पॉइंट करके उसे डाटा वापस करने का कहता है। उधर हम शार्क को देखते हैं जो बिल्डिंग में पानी बह जाने की वजह से बाहर जाके गिरता है और उसके सामने आर्मी होती है। यहाँ ब्लड स्पॉट भी बिल्डिंग से गिरने ही वाला होता है, लेकिन हार्ले उसका हाथ पकड़ के ऊपर खींच लेती है। नीचे सब आर्मी वाले किंग शार्क पर शूट करने लगते हैं, लेकिन वो बहुत स्ट्रॉन्ग था, वो उठ खड़ा होता है और आर्मी वालों को कच्चा चबाने लगता है। लैब काफी डैमेज होने की वजह से टूटने लगती है और गिरने ही वाली होती है कि हार्ले, ब्लड स्पोर्ट और पोल्का डॉट मैन वहाँ से जंप लगा के रोड को एक रस्सी के ऊपर स्लाइड करते हुए बाहर आ जाते हैं और बिल्डिंग शार्क के ऊपर गिर जाती है। हार्ली और पोल्का डॉट मैन किसी जगह पर आके खड़े हो जाते हैं, जबकि ब्लड स्पोर्ट की रस्सी टूट जाती है तो वो नीचे चला जाता है। और ये वही सीन होता है जहाँ peacemaker ने कैजू पर गन पॉइंट की हुई थी। ब्लड स्पोर्ट उसके सामने आ जाता है। peacemaker ब्लड स्पोर्ट पर शूट करता है तो उसी ही वक्त ब्लड स्पोर्ट भी अपनी बुलेट शूट कर देता है, तो उसकी बुलेट peacemaker की बुलेट को चीरते हुए peacemaker तक जाती है और सीधा उसकी चेस्ट में लग जाती है और वो मारा जाता है। अब कैजू रोते हुए ब्लड स्पोर्ट को सब कुछ बताती है कि स्टार फिशेस कैसे तबाही मचा रही हैं। वो ब्लड स्पोर्ट को डाटा भी देती है। अब शार्क भी उनको ज्वाइन कर लेता है और एक आदमी का सर खाते हुए बड़े मजे से एंटर होता है। इतने अटैक्स के बाद भी ज्यादा चोट नहीं आई थी, लेकिन तभी वहाँ पर मैथ्यू की आर्मी भी आ जाती है। वो अपनी गन्स तैयार कर लेते हैं, suicide squad को मारने ही वाले होते हैं, लेकिन इससे पहले ही स्टार फिश बिल्डिंग को तोड़ते हुए बाहर आती है। बहुत ज्यादा ह्यूज थी। आर्मी अब स्टार फिश पर शूट करने लगती है, लेकिन वो स्टार फिश अपने कुछ बेबीज दे देती है। उन आर्मी पर्सन्स पर अटैक करने लगते हैं, लेकिन suicide squad को कुछ भी नहीं कहते। लेकिन जल्दी जिन लोगों पर स्टार फिश के बेबी गिरे थे उनकी बॉडी को कंज्यूम करते हुए मॉन्स्टर बना लेते हैं और स्टार फिश के पीछे चलकर डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। लेकिन तभी अमेंडा इनसे कहती है कि तुम लोगों ने लैब को डिस्ट्रॉय कर दिया तो तुम लोग वापस आ सकते हो, लेकिन suicide squad अपनी सिटी को खतरे में कैसे देख सकती थी, तो वो स्टार फिश से लड़ने लगते हैं। लेकिन अमेंडा इनसे कहती है मैं तुम लोगों को ब्लास्ट करके उड़ा दूंगी। लेकिन तभी अमेंडा के ऑफिस में ही मौजूद एक लड़की उसके सर पर रोड मारती है कि वो भी उसकी ब्लैकमेलिंग से तंग आ चुकी। तो suicide squad स्टारफिश को खत्म करने के लिए निकल पड़ती है और सब लोग उन्हें अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। लोग उस पर फायरिंग करने लगते हैं और किंग शार्क तो उस पर चढ़कर उसका मीट ही खाने लगता है, उसे बहुत बाइट्स करता है। कैसू भी स्टारफिश को मारने के लिए जाती है, लेकिन देखती है स्टारफिश तो उसे ही मारने आ रही है। तब ब्लड स्पॉट उड़ता हुआ आता है, यानी बहुत बड़ी जंप लगाता है, कैसू को अपने साथ लेके नीचे उतर जाता है। हार्ली भी बहुत ऊंची जंप लगाती है, अपनी उसी रोड से स्टारफिश की आंख में टैप कर देती है। स्टारफिश उल्टी बिल्डिंग्स के ऊपर गिरती है क्योंकि वो काफी जख्मी हो चुकी थी। सबसे बड़ी बात कि वहाँ पर कैसू ने ढेर सारे रैट्स बुलवाकर स्टारफिश को एक तरह से खत्म ही कर दिया था। और उसके बाद ब्लड स्पॉट अमेंडा को ब्लैकमेल करता है कि सारा डेटा हमारे पास है, तुम हमें फ्री कर दो। अमेंडा को ऐसा करना पड़ता है। उसके बाद वो सारे हेलीकॉप्टर में बैठ के वहाँ से आजाद होके चले जाते हैं। और उधर peacemaker को भी हम हॉस्पिटल में देखते हैं जो कि जिंदा होता है, वो भी नहीं मरा था और डॉक्टर्स उसका इलाज कर रहे थे। और इसी के साथ ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। Thank you for watching.
Lit. Roll up to the party, roll up, roll up to the.